Guys, मैं आपसे पूछूं आपका सबसे फेवरेट ऐप कौन सा है जो आप इन दिनों लॉकडाउन के पीरियड में यूज़ कर रहे हैं? तो जी हाँ, आपका जवाब एक ही होगा, वो है टिकटॉक। जी हाँ, टिकटॉक हम सभी यूज़ कर रहे हैं और लॉकडाउन यानी 24 मार्च के बाद से इस ऐप को बहुत ज़्यादा इंस्टॉल किया गया है। लेकिन अभी एक रिपोर्ट सामने आ रही है जिसमें ये कहा जा रहा है कि टिकटॉक ऐप जो है वो सुरक्षित नहीं है। जी हाँ, आपके टिकटॉक आईडी से कुछ फर्जी वीडियो पोस्ट किए जा सकते हैं, अपलोड किए जा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, टिकटॉक के कुछ वर्जन्स में ऐसा बग आया है। बग के अनुसार टिकटॉक के कुछ आईडी से फर्जी वीडियो अपलोड हो जा रहे हैं। ये जो वीडियो हैं वो कोरोना वायरस से संबंधित र्यूमर्स फैलाने के लिए ये वीडियो अपलोड किए जा रहे हैं। अभी हाल ही में आपने कुछ न्यूज़ चैनल में भी ये रिपोर्ट देखी होगी जिसके अनुसार किसी के भी टिकटॉक अकाउंट से या टिकटॉक आईडी से कुछ फर्जी वीडियो अपलोड किए जा रहे हैं। आज के इस वीडियो में हम इसी बारे में डिटेल में जानेंगे। हमारे चैनल पर नए हैं तो नीचे दिए रेड बटन पर क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। सॉफ्टवेयर बग कह सकते हैं कि एक ऐसा प्रोग्राम है जो कि सॉफ्टवेयर या ऐप को मॉडिफाई कर देता है, जिसकी वजह से जो सॉफ्टवेयर है वो अनयूजुअल बिहेव करने लगते हैं। टिकटॉक में ये बग आने के बाद से टिकटॉक में ज़्यादातर इस तरह की रिपोर्ट सामने आई है कि कुछ अकाउंट से फर्जी वीडियो अपलोड किए जा रहे हैं बिना उनकी कंसेंट्स के। चलिए जानते हैं ऐसा क्यों होता है। ज़्यादातर जो वीडियो शेयरिंग प्लेटफॉर्म होती है वो HTTP यानी हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल का यूज़ करती है। जी हाँ, प्रोटोकॉल कह सकते हैं कि एक सॉफ्टवेयर है जो डेटा ट्रांसमिशन को support करता है, लेकिन ये ज़्यादा सिक्योर नहीं होता। इसी वजह से इसमें सेंध लगाई जा सकती है, अनऑथराइज्ड एक्सेस किया जा सकता है। जो हैकर्स होते हैं वो इस HTTP के ज़्यादा सिक्योर न होने की वजह से इसका फ़ायदा उठाते हैं और वो आपके सोशल मीडिया अकाउंट जैसे आपके टिकटॉक अकाउंट में अनऑथराइज्ड एक्सेस करके कोई भी मनमाना या कोई भी फर्जी वीडियो अपलोड कर देते हैं। ऐसा ही कुछ टिकटॉक अकाउंट के साथ में हुआ है। तो आपको इसे सावधान होने की ज़रूरत है। टाइम टू टाइम अपना आईडी और पासवर्ड आप चेंज करते रहें। इस सिर्फ भारत ही नहीं, पूरी दुनिया जो है कोरोना वायरस के चपेट में है। ऐसे में जो हैकर्स होते हैं वो फर्जी वीडियो डाल करके कोरोना वायरस को लेकर के ज़्यादा अफवाहें फैलाते हैं और इसके लिए वो आपके टिकटॉक अकाउंट या सोशल वीडियो शेयरिंग प्लेटफॉर्म का यूज़ करते हैं। तो ऐसे में यूज़र्स को सावधान और सतर्क रहने की ज़रूरत है। टाइम टू टाइम अपना आईडी और पासवर्ड ज़रूर चेंज करते रहें। कैसा लगा ये वीडियो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और प्लीज़ वंस अगेन हमारे वीडियो को सब्सक्राइब कर लीजिए, आपके भाई का चैनल है। तब तक के लिए good bye, stay home, stay safe, thank you.